नमस्कार, Market Time TV में आप सबी का स्वागत है, मैं नितन शर्मा, हम इस समय अलवर की किर्सिवपज मंडी में मौझूद है, हमारे साथ यहां के व्यपारी जो है विजे कुमार जी, वो मौझूद है, क्योंकि अब दो दिनों से हैं लगातार जो की आवक्त देखने को मिल रही है हम उनसे जानना चाहेंगे कि जो है, कितना आ रहा है मंडी के अंदर, कितना आगे जा रहा है, क्या भाव किसानों को मिल रहा है, किस भाव में किसानों से वो जो ले रहे है, हमारे साथ में विजे कुमार जी मौझूद है, हम उनसे जानना चाहेंगे सर जोकी जो आवक है वो कबसे मंडी में चुरू हो गई थी? कितना जो आवक इसे सोंबार से शुरू ऊठे जो की आज तो करीब 400-500 कटे माल आया है, कल भी इतना आया है और अगले जो ये सोंबार आएगा हुली के बाद है इसके बाद हो सकता है 1,000-1,000 कटे माल आवे अभी ज्यादा माल आवक नहीं है, आगे ये माल्ट गुडगावा, नेवराना, केशवाना जाएगा, फिलाल ये गुड़ावों में जा रहा है, इसके बाद जब इसकी बुंफरावक होगी, ये सारे माल्ट फेक्ट्रियों में माल जाएगा, आगे किस कम में लेते हैं, इसक पुरा है, और मोश्चर भी खिलाल तो ठीक है, जादा नहीं है, अगर बारिज दुबारे हो गई, तो अभी जो भाव है किस तरह के मिल रहे हैं, अठारे सो पचास से गुनिस सो रुपे के भाव मिल रहे हैं, बढ़िया बाव है, अच्छा बाव है, पिछली साल से भी इनमें जाएगा, कुछ माल जो लोवर पालिटिका होता है, वो धैपुर साइड, जूद कुर साइड अपने, इसमें जाता है, चेटल फिल अप्लाने, हमारे साथ में वैपारी वीजे कुमार जी मोजूद थे, उन्होंने बताए कि जो की जो आवक है, वो सोमबार से शुर जाएगा, वहाद से फिर इसकी जो माल्ट बनती है, वो फिर जगे जगे जाती है, और इस से में हम आपको दिखाना चाहेंगे कि हमारे पीछे ये जो कट्टे हैं, इस तरह पैक होके, और उसके बाद में गाड़ी जो है लोड़ होगी, फिर ये माल जो है बाहर जाएगा, फिर वहाद माल तयार होगा, उसके बाद में फिर ये माल जो है भार की तरफ आएगा, और अभी जो के जो भाव है, वो लगतार जो यहाँ पर देखने को जो ये मिल रहे हैं कि यहाँ जो कमा रहे हैं, लेकिन फिलाल, अभी यहाँ सर्सों की जो आवके वो भी हो रही है, लेकिन जो सौंबार से ही आना शुरू हुआ है, नितन शर्मा अलवर